Mahindra अपनी xuv300 को facelift के साथ में बहुत ही जल्दी इंडिया के अंदर लॉन्च करने वाला है, लेकिन उसके ऊपर हमने जो प्रीवियस वीडियो बनाया था उसके अंदर जो launch date थी उसके अंदर चेंज हो चुका है। मतलब जो डिटेल्स या फिर इंफॉर्मेशन है वो चेंज है, तो वो सारी अपडेटेड इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो के अंदर देखने को मिल जाएगी, including all the features. So बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं एंड let's get started. इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर आपको xuv300 के facelift के साथ में जितनी भी चीज़ें होने वाली है वो सारी चीज़ें देखने को मिल जाएगी। पिछले वीडियो के अंदर हो सकता है कि आपको सिर्फ मेनली हमने फोकस किया हो launch date और प्राइस के ऊपर, क्योंकि उस वक्त का टाइम कुछ अलग था। उस वक्त हमारे पास जो भी इंफॉर्मेशन वगैरह थी उतनी हमने प्रोवाइड करी थी, लेकिन अब हमारे पास थोड़े बहुत वेरिएंट के भी रिपोर्ट्स आ चुके हैं और इन डिटेल इंफॉर्मेशन आ चुकी है फीचर्स की, तो उन सब के बारे में डिटेल में बात करेंगे। xuv300 facelift के सबसे पहले इंजन ऑप्शन मतलब इंजन ऑप्शंस क्या होंगे उससे ही शुरुआत करते हैं। आपको गाड़ी के साथ में 1.2 लीटर का टर्बो पेट्रोल मिल जाएगा, 1.2 लीटर का TGDI direct injection वाला टर्बो पेट्रोल मिल जाएगा। तो टर्बो में भी दो आते हैं अगर आपको पता है तो। बाकी 1.5 लीटर का डीजल इंजन देखने को मिल जाएगा। तीनों ही इंजन ऑप्शन के साथ में आपको 6 स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन देखने को मिल जाएगा। डीजल के साथ में प्रॉपर 6 स्पीड का ऑटोमेटिक टॉर्क कन्वर्टर भी देखने को मिलेगा और बाकी के जो दो टर्बो पेट्रोल है उनके साथ में DCT देखने को मिलेगा। उतने मतलब हाई चांसेस है DCT के आने के। अगर DCT नहीं आता है तो फिर आपको वहाँ पे टॉर्क कन्वर्टर देखने को मिलेगा, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली वहाँ पे टॉर्क कन्वर्टर का कोई लॉजिक नहीं बनता है, तो बेसिकली वहाँ पे DCT आपको गियरबॉक्स के तौर पे देखने को मिल जाएगा। तो इतनी चीज़ें अभी कंफर्म हो चुकी है गाड़ी के इंजन ऑप्शंस के बारे में। बाकी आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट पॉइंट की ओर आगे बढ़ते हैं। पिछले वीडियो के अंदर हमने आपको बताया था मार्च एंड के आसपास इसकी लॉन्चिंग है, लेकिन वो चेंज हो के अभी थोड़ा बहुत चेंज के साथ में जो भी रिपोर्ट्स आए हैं उनके अकॉर्डिंग एक्सपेक्टेड launch date और प्राइसिंग की बात करें इंडिया के अंदर, तो आपको इंडिया के अंदर xuv300 20 अप्रैल 2024 के अराउंड आप एक्सपेक्ट कर सकते हो और 9 to 15 lakhs ex showroom जाएगी इन टर्म्स ऑफ प्राइसिंग। बात करें लॉन्च की सबसे पहले तो पहले मार्च एंडिंग थी जो कि डिले हो चुकी है और 20 अप्रैल हो चुकी है। अभी डिले क्यों हो रही है वो किसी को नहीं पता। अगर आप कमेंट करके ये बताना चाह रहे हो कि ये गलत इन्फॉर्मेशन है तो फिर आप जाके मल्टीपल रिसोर्सेज से चेकआउट कर सकते हो। मैं रिसोर्सेज नहीं बोलूँगा, इंटरनेट पे जाके चेकआउट कर सकते हो। रिसोर्सेज अलग चीज़ होती है, मीडिया के सोर्सेज वहीं से हम इन्फॉर्मेशन लेते हैं। बाकी आपको जो भी समझना है वो आप समझ सकते हो। जो लोग पहले से चैनल के साथ कनेक्टेड हैं उनको अच्छे से पता है कैसे हमारा मतलब सिस्टम वगैरह चलता है।
बाकी प्राइसिंग आप सभी लोगों को पहले से पता थी, 9 to 15 lakhs ex showroom मान के चलना है, तो ये चीज़ें तो पहले से कंफर्म थी क्योंकि फीचर्स भी उतने तगड़े आने वाले। बिना किसी देरी के अभी आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले मैं आपको बता दूं वेरिएंट्स के बारे में। तो वेरिएंट्स आपके लिए टास्क है, आप हमें कमेंट डाउन करके बताओ कि आपको क्या लगता है वेरिएंट्स के नाम पे कौन सी चीज़ें प्लेस कर सकती है 300 facelift के साथ में। तो इससे ये एक चीज़ हो जाएगी कि मतलब आपको अंदाज़ा आएगा, आपके पास अपने पॉइंट ऑफ व्यूज़ के हिसाब से, प्राइसिंग के हिसाब से कौन से आपके पॉइंट ऑफ व्यूज़ है वो भी जानने को मिल जाएंगे। और आपस में भी मतलब आप व्यूअर्स भी अपने आपस में कमेंट सेक्शन के अंदर टॉक कर सकते हो या फिर कन्वर्जेशन कर सकते हो regarding to the launch, pricing, variants, किसी भी टॉपिक के ऊपर, और उस पर रिप्लाई हम भी कर सकते हैं अगर हमें पता है कुछ चीज़ तो। बाकी फ़िलहाल तक इतना था वेरिएंट्स के बारे में, आपके टास्क के बारे में। आगे बढ़ते हैं और फीचर्स की फाइनली बात करें तो फीचर्स आपको गाड़ी के साथ में बहुत ज़्यादा तगड़े देखने को मिलेंगे, in terms of quality, in terms of quantity, सब कुछ मिलेगा। महिंद्रा के साथ में क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा इंप्रूव हो चुकी है, वो हम सभी लोगों को पहले से मतलब ऑलरेडी पता चल चुका है। जब से महिंद्रा ने जो इम्प्रूवमेंट्स करना इम्प्लीमेंट किया है तब से तो सभी लोगों को पता है। रिलायबिलिटी को कोई क्वेश्चन अभी नहीं कर रहा महिंद्रा को, तो ये चीज़ भी उन लोगों ने अच्छे से मैनेज करी है। गाड़ी को आप एक बारी ले लेते हो तो उसके बाद गाड़ी के साथ में आपको टेक्नोलॉजी वाले सिस्टम जो है या फिर फीचर्स है, टेकी फीचर्स, उनके साथ में बग्स का आना या फिर इंफोटेनमेंट सिस्टम का बंद हो जाना, इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर का और बिहेव करना, ये सारी चीज़ें महिंद्रा में आपको अभी नहीं देखने को मिलेगी। और यही मैं पॉइंट आउट कर रहा हूँ, 300 facelift के साथ में बड़ी सी इंफोटेनमेंट सिस्टम आपको 9.25 इंच की देखने को मिल जाएगी। फुल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर होगा। दोनों के कैरेक्टर जो होंगे, क्लस्टर और इंफोटेनमेंट, दोनों के इंस्पायर्ड होंगे XUV700 से, क्योंकि ये XUV700 की उत्तराधिकारी है तो XUV का ही है मतलब कैरेक्टर, तो उस हिसाब से थोड़े बहुत चीज़ें आपको सिमिलैरिटी या फिर सिमिलर कैरेक्टर वाली देखने को मिल जाएगी। और फीचर्स की बात करें, सिंगल पेन सनरूफ जो आता है उससे थोड़ा सा बड़े साइज़ वाला, बड़े डायमेंशन के साथ में सनरूफ आपको देखने को मिलेगा। इन शॉर्ट बोले तो नेक्सॉन से बड़ा सनरूफ मिलेगा, तो ये चीज़ अभी से कंफर्म है। R 17 inches के डायमंड कट अलॉय व्हील्स आपको मिल जाएंगे। पूरे एक्सटीरियर से डिज़ाइन चेंज आपको देखने को मिलेगा, बहुत तगड़े। मतलब रियर लुक्स की बात करें तो कनेक्टेड टेल लैम्प्स होने वाले हैं, जो लोगों को पसंद नहीं थी रियर की प्रोफाइल, वो भी महिंद्रा ने चेंज कर दिए। फ्रंट के अंदर तो बहुत सारे मतलब ग्रिल के अंदर चेंजेस है, कुछ ज़्यादा चेंजेस नहीं है। हेडलैम्प्स और DRL के अंदर थोड़े बहुत ट्विक्स एंड उसके अंदर कॉस्मेटिक चेंजेस आपको देखने को मिल जाएंगे। 360 degree parking camera satellite view के साथ में आपको मिलेंगे। कनेक्टेड कार टेक के फीचर्स कई सारे आपको देखने को मिल जाएंगे। लेवल 1 का एडास मिलेगा या फिर लेवल 2 का एडास मिलेगा, दो ऑप्शन है एडास के अंदर। लेवल 1 का एडास मिल जाता है तो भी सोनेट से ज़्यादा फीचर्स प्रोवाइड करेगा, और अगर लेवल 2 का एडास भी मिल जाता है तो भी सोनेट से ज़्यादा एडास के फीचर्स प्रोवाइड करेगा। लेकिन अगर लेवल 2 का प्रोवाइड करता है तो फिर क्रेटा वाले सेगमेंट के अंदर जो फीचर्स है लेवल 2 के एडास में, उसके कंपेरेटिवली थोड़े से कम फीचर्स आपको देखने को मिलेंगे।
तो I hope आप समझ रहे हो मैं क्या चीज़ बोलना चाह रहा हूँ। तो ये चीज़ें महिंद्रा अभी तो सोच के बैठी है और बहुत तगड़ा मतलब धमाका तो एटलीस्ट वो लोग ज़रूर करने ही वाले। और जिस हिसाब से ये गाड़ी, मैं अभी से आपको बोल रहा हूँ, आप लिख के ले लो, जब ये गाड़ी लॉन्च होगी तब उतनी ज़्यादा अग्रेसिवली इसको प्राइस किया जाएगा। वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट्स को मतलब बहुत ज़्यादा क्वांटिटी के अंदर प्रोवाइड कराया जाएगा। आप सिर्फ पॉइंट आउट करो इस पर्टिकुलर फिगर पे मेरे को पर्टिकुलर नीड्स चाहिए इन टर्म्स ऑफ फीचर्स, आपको वो वेरिएंट देखने को मिल जाएगा 300 facelift के साथ में। तो उतनी तगड़ी प्रिपरेशन के साथ में महिंद्रा लॉन्च करने वाली है 300 facelift को। अब तक जिन जिन लोगों ने इस गाड़ी को मतलब आउटडेटेड बोल दिया है, ख़राब बोल दिया है, सेल्स के मामले में बहुत गंदा बोल दिया, उन लोगों को मतलब बोलने का टाइम आ चुका है कि भैया आप बैठ जाओ, गाड़ी जो तबाही मचाएगी वो अलग लेवल की होगी। 7 एयरबैग्स फिर से इंट्रोड्यूस करने वाली है Mahindra, rear AC vents controller के साथ में मिल जाएंगे। तो ये जो लोग कंप्लेंट्स करते थे उन्हीं कंप्लेंट्स को रिजॉल्व करने वाले फीचर्स की लिस्ट में आपको गिनवा रहा हूँ। बाकी फीचर्स गिनने बैठोगे तो ये वीडियो नहीं, ऐसे 3 वीडियोस भी कम पड़ेंगे, उतने ज़्यादा फीचर्स आने वाले। आप अग्री करते हो या नहीं वो कमेंट डाउन करके मतलब आप बता सकते हो, कमेंट सेक्शन में पॉइंट ऑफ व्यू शेयर कर सकते हो। हम भी कोई पर्टिकुलर गाड़ी के ऊपर पॉइंट आउट करके नहीं बोल रहे, लेकिन जो फैक्ट है, जो रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग चल रहा है वो हम आपको बता रहे हैं। बाकी I hope आपको इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करके जाना। बाकी मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों ड्राइव सेफ, thank you.